हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to C S C circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPSC 2020 test series, ठीक है। और ये mains की टेस्ट सीरीज है Vision IAS की, ठीक है। और ये टेस्ट नंबर फोर का थर्ड पार्ट है, ठीक है। इसके टू पार्ट हमने डिस्कस कर लिए थे, टाइम कम मिला था तो उसमें थोड़े थोड़े क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किए थे, ठीक है। और इसमें ये आज वाले पार्ट में हम सारे क्वेश्चन, ये दस क्वेश्चन जो बचे हुए हैं सबको हम टोटल को डिस्कस कर लेंगे इसमें, ठीक है। और इस इतने दिन से ये आ, मैं तीन चार दिन मेरा इधर कोई थोड़ा सा पर्सनल इशू था और थोड़ा मुझे कोल्ड भी हो गया था, तो आवाज़ निकल नहीं रही थी मेरी गले से, ठीक है। तो आज भी आप लोगों को लग रहा होगा वॉइस चेंज होगी, तो उसको मैनेज कर लेना प्लीज़, क्योंकि मेरे कोल्ड है इस समय बहुत ज़्यादा, तो उसी की वजह से ये थोड़ा सा मतलब प्रॉब्लम आप लोगों को हुई है। और I hope कि आगे ऐसी प्रॉब्लम ना हो, मैं इन चीज़ों का ध्यान रखूँगा, ठीक है। और आपका प्रॉपर जो है आ, ये आएगा, लेक्चर आएगा प्रॉपर, ठीक है। और ये भी एक थोड़ी सी ये भी इशू था क्योंकि आप लोग देखते नहीं थे ना लेक्चर इस समय, पता नहीं क्या हो गया था, तो आप लोग भी नहीं देख रहे थे, तो थोड़ा सा मोटिवेशन भी नहीं मिल रहा था, तो इसलिए और मैं थोड़ा सा डिले कर दिया, ठीक है। क्योंकि जब आप लोग देखते नहीं हैं ना लेक्चर, तो थोड़ा सा मतलब ये लगता है कि यार बताओ इतना टाइम दे रहे हैं हम, मेरी तबीयत ख़राब है फिर भी मैं लेक्चर को अपलोड करता हूँ, ठीक है। लेकिन जब आप लोग देखते नहीं उसको तो मतलब थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। तो जब मन भी करता है तो जो है नहीं कर पाता हूँ, इसीलिए इसके लिए, ठीक है। तो आप लोग लेक्चर प्रॉपर देखिए, और अगर कोई दिक्कत आ रही है, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही, तो आप कमेंट बॉक्स खुला है ना, आप लोग उसमें बताएं, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ, ठीक है। जब जब भी टाइम मुझे मिलता है मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ, और जिसका हो सकता है मैं रिप्लाई भी देता हूँ अगर रिलेवेंट क्वेश्चन होता है उसका, ठीक है। और तो ये आप लोगों की ज़िम्मेदारी है कि आप लोगों को बताना। अगर देखिए mains की ये टेस्ट सीरीज़ आप लोगों को अच्छी नहीं लग रही है तो बता दीजिए, मैं कुछ और स्टार्ट करूँ, ठीक है, जो भी आप लोग बताएं। लेकिन ये कोई मतलब अच्छा तरीका नहीं है कि आप लोग मतलब बताते ही नहीं हैं और लेक्चर भी देखना बंद कर देते हैं। तो इन चीज़ों की ये देखो आपकी ज़िम्मेदारी है, आपको बताना पड़ेगा कि आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। अगर समझाने का तरीका नहीं है तो उसको कहो तो बदल दें, मैं जो भी कहो कि इसके शॉर्ट फॉर्म में इसको एडिट करके मैं बनाऊँ, इसके पॉइंट वाइज कर दूँ, अगर उससे अगर, अगर आपको अच्छा लगे तो वो हम मैं कर दूँ, बताइए। तो आप लोगों की ये ज़िम्मेदारी है, आप लोगों को बताना है कि क्या पढ़ना है आपको, ठीक है। तो आज मैं मुझे आशा है कि आप लोग ज़रूर बताएंगे कि आप लोगों को क्या अच्छा लगेगा, ठीक है।
तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। और इसमें बहुत ही अच्छे जो इकोनॉमी के ये टेस्ट, ये ये इकोनॉमी का टेस्ट चल रहा है और इसमें बहुत ही अच्छे मतलब क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं। ऐसे क्वेश्चनों की एक्सपेक्टेशन की भी जा रही है क्योंकि इस बार जो ये रिसेशन का जो पॉइंट है, ठीक है, जो कोविड नाइन्टीन की वजह से आया है, तो उसमें ऐसे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। तो ये mains के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इसमें है कि इतना आप लोगों का मैंने टाइम लिया इसके लिए सॉरी, एक्चुअली यही बताना था। और आज देखो मैं Vision की जो current अफेयर की वो आती है टेसरी, मतलब Vision की जो मंथली current अफेयर आती है उसको भी मैं आज से हो सकेगा तो ज़रूर डिस्कस करूँगा अगर टाइम मिला तो, ठीक है, या आज से या कल से मैं स्टार्ट कर दूँगा उसको, और वो शाम को वीडियो देखने को आप लोगों को मिलेगा तो उसको भी आप लोग देखिएगा। और अगर कोई मतलब उसमें भी दिक्कत आती है तो ज़रूर उसमें कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, तो इसमें देखो क्या है कि भुगतान संतुलन के बारे में पूछा गया है। भुगतान संतुलन का अर्थ स्पष्ट कीजिए और चालू खाता और पूंजी खाते में सम्मिलित विभिन्न घटकों का विवरण दीजिए कि चालू खाता और पूंजी खाता में क्या-क्या मतलब इंक्लूड होता है, ठीक है। तो हमको थोड़ा-थोड़ा इसमें डिस्कस करते हुए भुगतान संतुलन को बताना है कि क्या होता है, इसको ब्रीफ में डिस्कस करना है। और उसके बाद चालू खाता और पूंजी खाता कहते किसको हैं, ठीक है, और इसमें कौन-कौन से घटक हैं और इन घटकों का क्या महत्व है, इनके बारे में डिस्कस करते हुए हमको पूरा क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लेना है। तो इसमें भुगतान संतुलन बैलेंस ऑफ पेमेंट की अगर हम बात करें तो इसमें भुगतान संतुलन यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट किसी देश की विभिन्न इकाइयों और विश्व के शेष भागों के मध्य निश्चित समयावधि में किए गए सभी लेन देनों, वस्तुओं, सेवाओं और परिसंपत्तियों सब इनको इंक्लूड किया जाता है का विवरण होता है। और भुगतान संतुलन का अनुरक्षण एक राष्ट्र के केंद्रिक जो केंद्रीय मौद्रिक प्राधिकरण द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार ये भुगतान संतुलन होता है। जैसे हम किसी भी देश से खरीदते हैं कोई चीज़, ठीक है, तो उसके एवज में हम अपना पे करते हैं उनको डॉलर के रूप में जो पैसे पे करते हैं। उसके बाद जहाँ से हम इंपोर्ट करते हैं चीज़ें तो वहाँ से हमको पैसा मिलता है, तो उसको जो मैनेज किया जाता है, ठीक है, तो उसी को कहते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट। अब इसमें क्या होता है कि जब अंतर्राष्ट्रीय कोष के अनुसार अगर भुगतान संतुलन में दो मुख्य दो मुख्य खाते शामिल होते हैं, एक तो इसमें चालू खाता होता है, दूसरा पूंजी खाता व वित्तीय खाता होता है। हालांकि भारत में वित्तीय और पूंजी खाते के एक ही खाते में सम्मिलित किया जाता है, मतलब जो वित्तीय खाता है और पूंजी खाता है ये अदर कंट्री में ये अलग-अलग होते हैं, लेकिन भारत में एक ही में इसको इंक्लूड कर लिया जाता है तथा इसे ही पूंजी खाता के रूप में वर्णित किया जाता है। परिणाम स्वरूप भुगतान जो भारत में भुगतान संतुलन के में दो मुख्य खाते शामिल होते हैं, अर्थात चालू खाता और पूंजी खाता है। मतलब चालू खाता और पूंजी खाता यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट हो गया, उसके दो पार्ट हो गए, ठीक है।
आपका एक चालू खाता हो गया, एक पूंजी खाता हो गया। अब देखते हैं चालू खाता में क्या होता है। तो इसमें देखो चालू खाता, चालू खाते में वस्तुओं और सेवाओं के निर्यात और आयात और एक पक्षीय अंतरणों और अंतर्राष्ट्रीय आयों से संबंधित लेन देन का रिकॉर्ड शामिल होता है। इस प्रकार चालू खाते के शेष का मान निर्यात के मूल्य से आयात के मूल्य को घटाकर ज्ञात किया जाता है, जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय आय और अंतरणों के लिए समायोजित किया जाता है और जो वस्तुओं के निर्यात और आयात के मध्य उत्पन्न निवल अंतर को व्यापार संतुलन के रूप में निर्दिष्ट किया जाता है। जब वस्तुओं में व्यापार और निवल अंतरणों में व्यापार संतुलन में शामिल किया जाता है तो चालू खाता जो संतुलन में परिणामतः जो परिणाम होते हैं, परिणाम हो, परिणत हो जाता है, मतलब उसी में शामिल हो जाता है। और चालू खाता संतुलन का सदैव बराबर होना, अर्थात जैसे बात करें तो संतुलन में आवश्यक नहीं है कि यह अधिशेष या कमी को प्रदर्शित कर सकता है। अधिशेष चालू खाते का अर्थ है कि राष्ट्र अन्य देशों के लिए ऋणदाता या चालू घाटे, चालू खाता घाटा का अर्थ है कि राष्ट्र के अन्य देशों से ऋण लिया हुआ है, ठीक है। मतलब अगर ये अधिशेष होगा तो वहाँ ऋणदाता है, उसने ऋण दे रखा है किसी कंट्री को, ठीक है। और मतलब जो उसने मतलब जो ये घाटे में अगर चालू खाता चल रहा है तो इसका मतलब उसने किसी देश से ऋण ले लिया है, ठीक है। तो इस प्रकार जैसे मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है, कोई वस्तु हम खरीदते हैं और उसे बेचते हैं तो उसका जो पूरा मतलब संतुलन होता है कि हमने जितना पे किया है उसके लिए और जितना मतलब हमने रिसीव किया है इम्पोर्ट के लिए, एक्सपोर्ट के लिए, तो उसका कितना मतलब हमको अधिशेष में बच रहा है या मतलब हमारा जो डिफिशिएट मतलब घाटे में हम जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चालू खाते में होता है। चालू खाते के निम्नलिखित घटक हैं। अब देखो ये current अकाउंट है, तो देखो ये current अकाउंट क्या होता है, ये मतलब जैसे अभी हम ऊपर देखें कि जो भी वस्तुएं हैं तो इसमें क्या-क्या शामिल है, तो देखो इसमें गुड्स शामिल होती हैं, ठीक है। एक तो नंबर गुड्स होता है, ये मतलब वस्तुएं होती हैं, और सर्विसेज मतलब सेवाएं होती हैं, ठीक है। और इनकम जो कोई हमको रिसीप्ट प्राप्त होती है जो, और ये हमारा जो ट्रांसफ़र्स होते हैं इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को इसमें शामिल किया जाता है। तो इसमें देखो गुड्स में क्या होता है, हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज का हम लोग क्या करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये इनका बैलेंस ऑफ पेमेंट हो गया, तो ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बैलेंस हो गया, ठीक है, भुगतान संतुलन हो गया। अब इनकम में क्या क्या इंक्लूड किया गया है, तो देखो प्रॉफिट है, जितना हमको प्रॉफिट मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, कोई हमने किसी कंट्री को ऋण दे रखा है तो उससे जो हमको लाभ मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है, वो डिविडेंट जो होता है वो भी इसी में इंक्लूड किया जाता है, ठीक है।
और अगर ट्रांसफ़र की बा, हम बात करें तो इसमें देखो ट्रांसफ़र में क्या होता है, रिमिटेंस है, जैसे हमारे कोई नागरिक हैं जो अदर कंट्री में काम करते हैं, जो वो अपने घर वालों को पैसा भेजते हैं, ठीक है, तो वो रिमिटेंस हो गया हमारा, तो वो भी आपका ट्रांसफ़र में आ जाता है। और ये डोनेशंस हैं जितनी भी, और गिफ्ट हैं जो गिफ्ट ग्रांट होते हैं, ये सब इसी में शामिल हो जाते हैं ट्रांसफ़र में। ट्रांसफ़र में इसलिए होते हैं क्योंकि इसके एवज में हमको कोई मतलब सेवाएँ नहीं देनी पड़ती हैं, ठीक है। इनकम के लिए हमने मतलब दे रखा है उनको, तभी हमको मिल रहा है, और ट्रांसफ़र्स में हम इनके लिए कोई चीज़ हम पे नहीं करते हैं, केवल हमको ये मिलता है, हमें इसके बदले में कुछ देना नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये हमारा current अकाउंट पूरा हो गया। अब हम देख लेते हैं विजिबल्स और इनविजिबल्स। इसमें देखो ये और एक एक पॉइंट और रहेगा, ये प्री का क्वेश्चन मान के चलो, उसमें पूछा जाता है कि विजिबल्स कौन है और इनविजिबल कौन है। तो इनविजिबल जिसके एवज में हम कोई चीज़ पे नहीं करते हैं, जो ये ट्रांसफ़र्स हो गए, ठीक है, ये हमारे इनविजिबल्स के अंतर्गत आते हैं। और विजिबल्स में ये दोनों हमारे आते हैं, इनकम और ये मतलब गुड्स और सर्विसेज, ये विजिबल्स में आते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हम इसको देख सकते हैं। अब आते हैं पूंजी खाते पे। तो पूंजी खाते में क्या होता है, तो पूंजी खाता वित्तीय और भौतिक दोनों प्रकार की परिसंपत्तियों में परिवर्तन के संबंध में संबंधित समस्त अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक लेन देन का रिकॉर्ड रखता है। और यह जो होता है यह निजी या सरकारी दोनों प्रकार के अल्पकालिक और दीर्घ दीर्घकालिक पूंजीगत लेन देनों का विवरण होता है, जिसमें उधार लेना, उधार देना, विदेशी मुद्रा का क्रय विक्रय आदि सम्मिलित होते हैं। विदेशी परिसंपत्तियों की खरीद पूंजी खाते में एक डेबिट मतलब निकाली जाने वाली मद के रूप में होता है, ठीक है, मतलब डेब्ट आइटम के रूप में, ये मतलब डेबिट आइटम के रूप में होती है, क्योंकि इसे विदेशी मुद्रा से बाहर प्रवाहित होती है या विदेशी मुद्रा से बाहर प्रवाहित होती है, भारत से मतलब बाहर प्रवाहित हो रही है ये, इसीलिए। जबकि घरेलू परिसंपत्ति की बिक्री और पूंजी खाते में एक क्रेडिट होता है, जहां जमा की जाने वाली मद यानी क्रेडिट आइटम होती है, ठीक है। तो इसको अगर हम अगर डिस्कस मतलब पूरी तरीके से इसके घटक देखें तो हमको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो जैसे क्या होता है कि हम मतलब जो इन्वेस्टमेंट करते हैं कि देश के बाहर जितना इन्वेस्टमेंट किया गया वो चाहे डायरेक्ट इन, इन, मतलब डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो या फिर पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट हो। डायरेक्ट में क्या होता है, जैसे एफडीआई हो गया, इक्विटी में किसी में हमने इन्वेस्ट किया, इक्विटी कैपिटल यानी शेयर मार्केटिंग में, और ये हमारा अर्निंग्स हो गई और अदर डायरेक्ट कैपिटल आउटफ्लो हो गए, ठीक है। तो ये सब इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। पोर्टफोलियो में क्या होता है, एफआईआई यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टमेंट होता है, ऑफ ऑफ सोर्स फंड होते हैं, ये मतलब एक बंच में सबसे पैसा इकट्ठा करते हैं और उसको जो है किसी दूसरी विदेशी बाज़ार में उसे निवेश करते हैं, ठीक है।
उसके बाद इसमें आता है ये एक्सटर्नल बोरोइंग होता है, जितना हम बोरो करते हैं किसी कंट्री से, जो ऋण लेते हैं, जैसे एक्सटर्नल कमर्शियल और बोरोइंग हो गई और शॉर्ट टर्म डेप्ट हो गया, तो ये सब हम जो एक्सटर्नल बोरोइंग जो होती है वो इसी के अंतर्गत आती है, कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत। और एक्सटर्नल असिस्टेंट जो होता है, ठीक है, जिसमें देखो गवर्नमेंट एड्स होते हैं, इंटरनल गवर्नमेंटल मल्टीलेटरल और मतलब बायलेटरल लोन्स होते हैं, तो ये सारे इसी में इंक्लूड कर लिए जाते हैं। तो ये कैपिटल करंट अकाउंट के होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हमने इसके देख लिए हैं कि क्या क्या मतलब कौन कौन से खाते होते हैं। अब चालू खाता और घाटे खाते को वित्तीय सामा जो वित्तीयन सामान्य रूप से निवल पूंजी अंतर प्रवाह अर्थात पर संपत्तियों के विक्रय अथवा विदेशी विदेशों से ऋण लेन लेकर जो विदेशों से ऋण लेकर किया जाता है। वैकल्पिक रूप से घाटे की स्थिति में कोई देश विदेशी मुद्रा बाजार में विदेशी मुद्रा विक्रय कर अपने विदेशी मुद्रा भंडार को कम कर सकता है। सरकारी राजकोषीय कमी या वृद्धि को क्रमशः समग्र भुगतान संतुलन, घाटा या अधिशेष कहा जाता है। तो ये जो आ, हमारा होता है, ठीक है, घाटा या मतलब अधिशेष होता है, ये इसी समग्र को दर्शाता है, समग्र भुगतान संतुलन को दर्शाता है, ठीक है। जब किसी देश के चालू खाते और गैर आरक्षित पूंजी खाते का योग शून्य होता है तो उस देश में भुगतान संतुलन की जो अवस्था तो मतलब जब शून्य हो जाता है दोनों का, तो उस इस स्थिति को जो है स्थिति संतुलन अवस्था मानी जाती है। यही भुगतान संतुलन की स्थिति संतुलन अवस्था में मानी जाती है। इसका अर्थ यह है कि चालू खाता संतुलन विदेशी मुद्रा भंडार में परिवर्तित की गए पूर्ण परिवर्तन पूर्णतया अंतर्राष्ट्रीय ऋण द्वारा वित्त पोषित किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार चालू और पूंजी खाता के अतिरिक्त जो त्रुटियाँ या चूक होती हैं, यानी एरर्स और ओमिशंस होती हैं, ये भुगतान संतुलन में तीसरे तत्व का सृजन करते हैं। व्यवहार में अंतर्राष्ट्रीय लेन देन को उचित रीति से रिकॉर्ड करने में देश की असमर्थता के कारण भुगतान संतुलन खाते संभवतः ही कभी संभवतः ही कभी संतुलित होते हैं, मतलब हमेशा ये संतुलित नहीं रहते, कभी ही रहते हैं, वरना हमेशा या तो अधिशेष में रहेंगे या फिर आपको देखने को मिलेगा कि इसमें घाटा होगा, ठीक है। तो यही कारण है कि त्रुटियों और चूकों को संतुलन मद माना जाता है ताकि भुगतान संतुलन खातों को संतुलन में रखा जा सके, ठीक है। तो ये हमारा पूरा क्वेश्चन था, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। तो इसमें क्या कहा गया है नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में, इसमें कहा गया है कि जो भारत में मांग प्रेरित जो होती है, ठीक है, और लागत जो मांग प्रेरित और लागत जनित मुद्रास्फीति के कारक क्या है, मतलब explain the demand pull and demand pull and cost push, ठीक है, फैक्टर के ऑफ इन्फ्लेशन इन इंडिया, इसके बारे में हमको बताना है। तो इसमें देखो मुद्रास्फीति होती क्या है, पहले तो हमको ये समझना पड़ेगा क्योंकि ये मुद्रास्फीति वर्ड आया है। फिर इसके मांग प्रेरित और लागत प्रेरित मुद्रास्फीति के कारक क्या हैं, इन पे चर्चा कर लेना है और उसका बस मतलब निष्कर्ष करते हुए इसको आंसर में हमको इंक्लूड करना है, ठीक है। तो इसमें देखो क्या है, मुद्रास्फीति की अगर हम बात करें तो वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों में सामान्य वृद्धि को दर्शाती है, यानी महंगाई को दर्शाती है। मतलब एक चीज़ पहले दस रुपये की, ठीक है, पिछले साल थी, ठीक है, इसी समय, और मतलब अब ये मतलब जैसे एक अक्टूबर चल रहा है तो अक्टूबर में पिछले साल हमने एक पेन ख़रीदा वो दस रुपये का था, ठीक है, लेकिन अब अक्टूबर दो हज़ार जो बीस में हमने ये पेन ख़रीदा, यही पेन अब जो है ग्यारह रुपये का हो गया। तो एक रुपये क्या हुआ, ये इन्फ्लेशन को दर्शाता है कि ये महंगाई को दर्शाता है, ठीक है, कि पहले से ज़्यादा इसमें इस समय इन्फ्लेशन है, उस पिछले अक्टूबर में जो महीने में इन्फ्लेशन थी उससे ज़्यादा इस समय है, ठीक है, तो इसको दर्शाता है, तो ये महंगाई को दर्शाता है। और मुद्रा की समान जो ये देखने को तुम आपको मिलती हैं कि जो मुद्रा की समान इकाइयों द्वारा पूर्व की तुलना में वस्तुओं और सेवाओं की अल्प मात्रा क्रय की जाती है, जिसमें वस्तुओं में जो मुद्रा की क्रय शक्ति कम हो जाती है और जो मुद्रा स्फीति उत्पन्न करने वाले दो कारक होते हैं। तो कौन-कौन से ये मुद्रा स्फीति के कारक हैं, मतलब मुद्रा की जो क्रय शक्ति होती है कम, क्योंकि वस्तुओं की कीमत इसमें बढ़ जाती है, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। और तो अब इसके कौन कौन मांग प्रेरित मुद्रास्फीति होती है और एक मतलब हमारी आ, लागत प्रेरित होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जब किसी अर्थव्यवस्था की समग्र मांग उसकी मांग आपूर्ति से अधिक हो जाए, समझ रहे हो, जब उसकी जो मुद्रा स्फीति की मांग प्रेरित कारक उसी वही होती है जब किसी अर्थव्यवस्था की समग्र मांग उसकी मांग आपूर्ति से अधिक हो जाए, मतलब किसी वस्तु की जो है आपूर्ति से मांग अधिक हो जाए, समग्र मांग आपूर्ति से अधिक हो जाए तो ये जाहिर सी बात है इन्फ्लेशन होगा। तो इसी प्रकार जो है ये मतलब उसको एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। तो सिंपल वे में खरीद, जैसे हमको आ, हम लोग दस लोग पेन लेने वाले हैं, ठीक है, दस लोग पेन लेने वाले हैं और पेन है हमारे पास पाँच, ठीक है। तो अब ये प्रोडक्शन जो है कम हो गया यहाँ पे, ठीक है, प्रोडक्शन कम हो गया, तो अब इसका मूल्य अब पाँच ही, मतलब अब तो कंपटीशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा होगा क्योंकि लेने वाले दस हैं, पेन है पाँच, तो कोई कहेगा जो दस रुपये का पहले मिल रहा था तो कोई कहेगा हमको पंद्रह रुपये का दे दीजिए, अब हमको आवश्यकता है इसकी, तो पंद्रह रुपये का बिकेगा, अब दस रुपये का पेन पंद्रह रुपये का बिक रहा है। तो उसी के बारे में ये देखो इसमें यहाँ एक्सप्लेन किया गया है, उसको बताया गया है, ठीक है।
उसको आप लोग देख लेना। नेक्स्ट है कि मांग प्रेरित जो मुद्रास्फीति के प्रमुख कारक कारण जो है वो निम्नलिखित हैं, जैसे कि जो वृद्धि वर्धित वृद्धि वर्धित समृद्धि यानी जब सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि होती है तो इस कारण से प्रति व्यक्ति आय बढ़ जाती है। इसके परिणामस्वरूप सामान्य रूप से वस्तुओं और सेवाओं की मांग में बढ़ोतरी हो जाती है। जब उपभोक्ता आर्थिक विकास के विषय में अस्वस्थ और अनुभव करते हैं तो मतलब मांग में वृद्धि होगी। तो यही है मतलब वृद्धि सम जो सभी लोगों की, जैसे सैलरी में वृद्धि हुई मान लो, तो सैलरी में जब वृद्धि हुई तो और जाहिर सी बात है वो लोग मतलब वस्तुओं को खरीदेंगे तो ज़्यादा डिमांड होगी, तो मतलब पूर्ति जो है कम हो जाती है उसमें, ठीक है, इसीलिए इन्फ्लेशन होता है। नेक्स्ट है कि हमारा राजकोषीय प्रोत्साहन से उच्च मांग, तब जब करों की दरों जो जब करों की दर कम होती है तो उपभोक्ताओं के पास उपलब्ध प्रयोज्य आय में वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण मांग बढ़ जाती है। तो सभी में वही मतलब फैक्टर है। देखो उदार मौद्रिक नीति है, ठीक है, इसमें भी जब क्या होता है कि मौद्रिक नीति की अर्थव्यवस्था में व्यय के अनुरूप अभिकलन किया जाता है तब ये मतलब वृद्धि होती है। जैसे कि उदाहरण के लिए बात करें कि ब्याज दरों में कमी करना, तो इससे उच्च मांग की स्थिति उत्पन्न होगी, क्योंकि कम ब्याज पर जब लोगों को ज़्यादा मतलब पैसा मिल जाएगा तो वो लोग जो है इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। और वर्धित विदेशी निवेश, तो इसमें क्या होता है कि इससे अर्थव्यवस्था में धन का अंतर्वाह होता है जो अंततः मांग में वृद्धि का कारण है। और घरेलू मुद्रा का अवमूल्यन, जैसे इससे आयातों की कीमत बढ़ जाती है और उस देश के निर्यात की कीमत कम हो जाती है, ठीक है। तो ये निर्यात निरंतर बढ़ते और आयात में कमी होने की समग्र मांग में वृद्धि होती है, जिसके कारण कीमतों में बढ़ोतरी होती है, ठीक है। तो अवमूल्यन से ये मतलब होता है। तो इस प्रकार तो हमने देखा कि ये मांग जनित जो है मुद्रास्फीति थी। अब जो है ये मतलब लागत जनित मुद्रास्फीति क्या है, ठीक है, जो कॉस्ट पुश फैक्टर है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब उत्पादन लागत में वृद्धि के कारण वस्तुओं और सेवाओं की समग्र आपूर्ति कम हो जाती है और सामान्य रूप से लागत जनित मुद्राहित लोचहीन मांग की ही स्थिति उत्पन्न होती है, जहां मांग मतलब जहां मांग में बढ़ती कीमतों के अनुरूप परिवर्तन नहीं होता है। लागत जनित मुद्रास्फीति के प्रमुख कारक है। तो कौन कौन से हैं, तो इसमें देखो घटकों की लागत, कच्चे माल, मशीनरी और मूल्यों में वृद्धि और बढ़ता किराया, अन्य घटकों में जो कीमतों में वृद्धि होती है और लागत उत्पादन के कारण ये बढ़ जाती है, ठीक है। तो जैसे ये प्रोडक्शन की लागत जो है बढ़ जाती है ये मतलब घटकों के कारण। वर्धित मजदूरी, तो मजदूरी में बढ़ोतरी होगी तो जो फाइनल प्रोडक्ट बन के निकलेगा तो उसमें भी होगी। आघात जो आपूर्ति होती इसमें भी, जैसे कि मतलब आपूर्ति आघात की स्थिति में आपूर्ति आघात की स्थिति तब उत्पन्न होती है जब कच्चे तेल जैसी वस्तुओं की कीमतों में अत्यधिक वृद्धि होती है। इसके परिणाम स्वरूप परिवहन लागत उच्च हो जाती है और सभी कंपनियों की लागत में वृद्धि परिलक्षित होती है और प्राकृतिक आपदाएँ या प्राकृतिक संसाधनों का ह्रास जैसे कि आपूर्ति आघात की लागत जनित मुद्राओं का उत्पन्न करते हैं, तो इससे जो है ये कॉस्ट हमारी बढ़ जाती है, ठीक है, प्रोडक्ट की। अवमूल्यन की बात करें तो इसे अवमूल्यन से आयात की घरेलू कीमत बढ़ जाती है, इसलिए अवमूल्यन के पश्चात आयात की वर्धित जो लागत है, लागत के कारण प्राय मुद्रास्फीति की वृद्धि होती। विविध कारण जैसे कि सरकार द्वारा उच्च कराधान, एकाधिकार, विनिमय दरों में गिरावट आदि जैसे आदि इससे उत्पन्न, इससे जो उत्पादन की लागत में वृद्धि हो सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार ये हमको देखने को मिला कि हमारी जो कॉस्ट से कैसे मतलब वृद्धि होगी जो मुद्रास्फीति को दर्शाती है, और एक होती मांग के आधार पर कैसे मतलब होती है, ठीक है। तो यही दो आधार हैं हमारे, ठीक है। उसके हमने एक एक पॉइंट को देख लिया है। और अब इस प्रकार जैसे भारत में भारतीय रिजर्व बैंक मौद्रिक नीति रणनीति का उपयोग करके मूल्य स्तर को एक निश्चित स्तर पर या एक सीमा के भीतर बनाए रखता है, ज्ञातव्य यह रणनीति को ही मुद्रा लक्ष्यीकरण के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो ये मतलब इसका काम है आरबीआई का कि उसको कैसे मैनेज करना है, ना तो ज़्यादा करना है ना भी बहुत कम करना है, ठीक है। तो ये हमारा फैक्टर होता है जो मुद्रास्फीति का होता है, ये टू प्लस माइनस नहीं फोर प्लस माइनस टू होता है, ये इसका इसी पे मैनेज करना होता है प्लस माइनस टू, यानी मतलब जो मुद्रा स्फीति है छः से ज़्यादा नहीं जानी चाहिए और चार से मतलब दो से कम नहीं होनी चाहिए, इसी के बीच में ये मतलब फ्लो करती रहती। चार वाली स्थिति बहुत ही अच्छी होती है, ठीक है, जब चार परसेंट मुद्रास्फीति होती पिछले ईयर के कंपैरिजन में, तो इसको ये जो है आरबीआई मैनेज करती है मॉनेटरी पॉलिसी के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें कहा गया है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा की आपूर्ति को विनियमित करने के लिए प्रयुक्त विभिन्न मात्रात्मक और गुणात्मक नीतिगत साधनों को स्पष्ट कीजिए। तो इसके जो मुद्रास्फीति को मात्रात्मक और गुणात्मक जो होते हैं आरबीआई के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, ठीक है, वो किस प्रकार इसमें जो है काम करते हैं, ठीक है। तो उनको हमको बताना है कि ये मतलब मुद्रास्फीति मुद्रा की आपूर्ति क्या है, उसकी कार्यप्रणाली क्या है, ठीक है। और इसमें जो है ये विनियमन की जो आपूर्ति की विनियमन का जो ये मात्रात्मक और गुणात्मक नीतिगत साधन है उनको परिभाषित करते हुए बताना है कि क्या होते हैं और साधनों को मतलब कौन-कौन से हैं, इनको सूचीबद्ध करते हैं, ठीक है, ठीक है, किन आधारों पे हम उनको डिवाइड करते हैं, ये सब हम इस क्वेश्चन में देखने वाले हैं। तो मुद्रा आपूर्ति से आशय एक निश्चित अवधि में किसी देश की अर्थव्यवस्था में परिसंचरणीय मुद्रा या अन्य तरल पात्रों के संपूर्ण भंडार से है और इसे केंद्रीय बैंक द्वारा मौद्रिक नीतिगत साधनों का उपयोग करके विनियमित किया जाता है। भारत में मुद्रा आपूर्ति का विनियमन आरबीआई द्वारा विभिन्न मात्रात्मक और गुणात्मक साधनों का उपयोग करके किया जाता है ताकि मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण और मूल्य स्थिरता और आर्थिक जो स्थिर आर्थिक विकास को सुनिश्चित किया जा सके। तो ये इसके लक्ष्य होते हैं। तो इसमें मात्रात्मक या सामान्य विधियों से आशय यह है कि जिनका उपयोग केंद्रीय बैंक द्वारा बैंकिंग प्रणाली में क्रेडिट और मुद्रा आपूर्ति की कुल मात्रा को प्रभावित कर प्रभावित करने के लिए किया जाता है। इन विधियों का उपयोग बिना किसी विचार विमर्श के किया जाता है, जबकि गुणात्मक गुणात्मक या चयनात्मक से आशय उन उपायों से है जिनका उपयोग केंद्रीय बैंक द्वारा अर्थव्यवस्था के विभिन्न विशिष्ट क्षेत्रों में ऋण के प्रवाह को विनियमित करने के लिए किया जाता है। मतलब जो क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट होते हैं, ठीक है, गुणात्मक गुणात्मक या चयनात्मक, इनका जो है एक विशिष्ट क्षेत्रों में ऋण के प्रवाह का विनियमन किया जाता है, लेकिन सामान्य स्थिति में हमको मात्रात्मक जो उपकरण है उनका ही प्रयोग किया जाता है। तो इसमें मात्रात्मक उपयोग कौन-कौन से हैं, ठीक है, क्वांटिटेटिव, ठीक है। तो इसमें क्या है कि मतलब बैंक दर नीति है, जैसे जो वाणिज्य बैंकों द्वारा ऋण के प्रवाह को प्रभावित करने के लिए बैंक दर, जैसे बैंक दर क्या होती है कि जो ये बैंक वाणिज्य बैंकों को ऋण देने के लिए केंद्रीय बैंक द्वारा आरोपित किया जाता है। जैसे मतलब किसी बैंक को पैसा चाहिए, ठीक है, तो वो मतलब लॉन्ग टर्म के लिए जब पैसा लेती है तो बैंक दर पे लेती है, ठीक है, तो वो इसके लिए मैनेज करता है। तो इसमें ये क्या होता है कि ये सुविचरित परिवर्तन बैंक दर नीति कहलाता है। बैंक दर में कमी होने से ऋण सस्ता हो जाता है और वृद्धि होने से महंगा हो जाता है, ऑब्वियसली सी बात है। तो जब मैनेज करना होता है तो उस हिसाब से वो काम करता है आरबीआई, ठीक है। खुले बाजार की क्रियाएं, तो जो ये ओपन मार्केट जो संक्रियाएं होती हैं, इससे आशा है कि केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्य बैंकों को किए जाने वाले सरकारी प्रतिभूति के क्रय विक्रय से है, ठीक है। जो मतलब ये सिक्योरिटी होती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है, उनके बारे में, इनमें रेपो और रिवर्स रेपो दरें सम्मिलित होती हैं। ये बजटीय साधनों, बजटीय संसाधनों को संसाधनों के जुटाव को सक्षम बनाती हैं तथा प्रणाली के अतिरिक्त तरलता को समाप्त करने के लिए साधन के रूप में भी कार्य करती हैं। तो ये ओपन मार्केट की हो गई, ठीक है। जो ये जैसे शक करना है, जो मार्केट में ज़्यादा मुद्रा, जो मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा है, उसको शक करने के लिए ये लोग काम करते हैं कि सिक्योरिटी बेच देते हैं तो आरबीआई के पास वो पैसा आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रिजर्व बैंक संबंधी आवश्यकताएं। तो बैंक जमाओं को एक निश्चित राशि यानी केंद्रीय बैंक में आरक्षित की जाती है और या वाणिज्य बैंकों के अतिरिक्त रिजर्व की मात्रा तथा बैंकिंग प्रणाली के क्रेडिट गुणांक को भी प्रभावित करके जो मुद्रा आपूर्ति को विनियमित करती है और भारत में इसे नगद आरक्षित अनुपात के रूप में जाना जाता है। तो ये मतलब सी आर आर जो होता है इसी के बारे में ये बात करता है, ठीक है। तो जितना सी आर आर ज़्यादा होगा उतना ही बैंक के पास कम पैसा बचेगा लोन देने के लिए, ठीक है। तो ये भी लिक्विडिटी को एक मतलब संकुचित करता है। नेक्स्ट है कि सांविधिक तरलता अनुपात। तो इसमें क्या होता है कि एस एल आर जो होता है इससे आशय निधियों से के उस प्रतिशत से है जिन्हें बैंकों को तरल संपत्ति के रूप में सदैव बनाए रखना होता है, ठीक है। जब एस एल आर उच्च होगा तब बैंकों के पास वाणिज्यिक परिसंचलन परिचालन के लिए मुद्रा की अल्प मात्रा उपलब्ध होती, इसलिए ऋण के ऋण देने के साधन ऋण देने के धन की मात्रा में कमी होती है। तो ये एस एल आर भी होता है। ये देखो सी आर आर क्या होता है कि ये लगभग चार परसेंट इसकी रेट रहती। प्रेजेंट टाइम में मुझे नहीं पता है कितनी है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि कितनी सी आर आर की इस समय रेट है और एस एल आर की कितनी रेट है, ठीक है। वैसे नॉर्मल चार की कंडीशन रहती है और उन्नीस से लेके ये मतलब ऐसे ही फ्लो करता है, शायद उन्नीस है या इक्कीस है इस समय इसकी जो एस एल आर की दर है। वैसे तो उन्नीस है, I guess की उन्नीस ही है शायद, ठीक है। तो ये रहती है। तो ये जो एस एल आर होता है ये रखना पड़ता है बैंकों को अपने पास रिजर्व के रूप में, ठीक है। और ये जो जो सी आर आर होता है ये रिजर्व बैंक के पास एक बैंक को जमा करना पड़ता है, ठीक है। तो इससे जो है उसकी जो है कम उसके पास मुद्रा बचती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कि घाटे की वित्तीय व्यवस्था केंद्रीय बैंक अधिक मुद्रा का मुद्रण कर सकता है, परंतु इसे मुद्रा स्फीति में अधिक वृद्धि हो जाती है तथा मुद्रा आपूर्ति को विनियमित करने के लिए बुद्धिमत्तापूर्ण विकल्प भी नहीं है, ठीक है। और मात्रात्मक सहजता, ये केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक बैंकों और निजी संस्थानों से सरकारी बांड या अन्य जो वित्तीय परिसंपत्तियों की खरीद खरीद कर अर्थव्यवस्था में मुद्रा का पूर्व निर्धारित मात्रा में समावेश करता है, ठीक है। तो ये हमारे गुणात्मक मात्रा जो विधियाँ हो गई जिनके जिनका हम उपयोग करते हैं, ठीक है, आरबीआई द्वारा की जाती हैं। और नेक्स्ट है हमारी गुणात्मक विधियाँ। तो गुणात्मक कौन कौन सी हैं? तो मात्रात्मक हमने देख ली। अब गुणात्मक तो एक विशिष्ट ऋण प्रयोजन के अंतर प्रवाह के लिए किया जाता है। तो इसमें मार्जिनल आवश्यकता का जो विनियमन होता है, यानी मार्जिनल दिए गए ऋण की राशि का वह हिस्सा जिसे बैंक द्वारा वित्त पोषित नहीं किया जाता, मार्जिनल आवश्यकता में वृद्धि से प्रतिभूतियों के अधिग्रहण मूल्यों में संकुचन होता है। इससे कमी से अधिक ग्रहण मूल्य में वृद्धि होती है। मार्जिनल आवश्यकताओं में परिवर्तन को विशिष्ट वस्तुओं के विरुद्ध क्रेडिट के प्रवाह को प्रभावित करने के लिए अभिकल्पित किया जाता है। तो क्रेडिट रसनिंग होता है एक, यह एक ऐसी विधि होती है जिसके द्वारा कि केंद्रीय बैंक द्वारा ऋण की अधिकतम राशि को सीमित करने का प्रयास किया जाता है और आवांछित क्षेत्रों में बैंकों के जो ऋण जोखिम को कम करने में सहायता करता है, ठीक है ये। और उपभोक्ता ऋण का जो विनियमन है तो इसमें केंद्रीय बैंक इस विधि का उपयोग मुद्रा स्फीति पर नियंत्रण स्थापित करने और अर्थव्यवस्था को स्थिर बनाए रखने के उद्देश्य से ऋण शर्तों को प्रतिबंधित या उदार बनाने के लिए करता है, ठीक है। तो ये उपभोक्ता विनिमय ऋण हो गया। और नैतिक प्रत्यायन यानी मोरल सेशन जो होते हैं, तो ये नैतिक प्रत्यायन क्या है कि वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत केंद्रीय बैंक वाणिज्य बैंक को सामान्य मौद्रिक नीति का अनुपालन करने का परामर्श देता है, उन्हें प्रोत्साहित करता है कि अगर ज़्यादा मुद्रास्फीति है तो वो कुछ स्पेशल फैक्टर के लिए कहते हैं कि मतलब इसके लिए आप लोगों को छूट देनी है और इनको इससे ज़्यादा आपको इससे कम रेट पर किसी को भी ऋण नहीं देना है, ठीक है। तो इन चीज़ों के बारे में बात करते हैं। प्रत्यक्ष कार्रवाई की बात करें तो यह केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्य बैंकों को उसी उदा, उधार और निवेश नीतियों के संबंध में जारी किए गए दिशा निर्देश को संदर्भित करता है। इसका उपयोग प्राय तब किया जाता है जब कोई बैंक केंद्रीय बैंक द्वारा निर्धारित शर्तों या आवश्यकताओं का उल्लंघन करता है। तो ये प्रत्यक्ष कार्रवाई भी हम कर सकते हैं, आरबीआई के द्वारा की जा सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार हम अगर बात करें तो समग्र रूप से किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति और ऋण नियंत्रण उपाय की उपायों की प्रभावशीलता अनेक कारकों पर निर्भर करती है तथा ये उपाय एक अर्थव्यवस्था की समग्र वित्तीय स्थिति को बेहतर बनाए रखने और इसके बृहद आर्थिक संकेतकों को स्थिर करने हेतु तो आवश्यक हैं, ठीक है। तो इससे हम अपनी अर्थव्यवस्था को बनाए रख पाते हैं। नेक्स्ट है हमारा तरलता पास यानी लिक्विडिटी ट्रैप क्या है, ठीक है। अर्थव्यवस्था पर इसके निहितार्थों का विवेचना कीजिए कि इसका मतलब जो इम्प्ली इम्प्लीकेशन है वो क्या है, ठीक है। यानी मतलब लिक्विडिटी क्या है और डिस्कस कीजिए कि इसका इकोनॉमी में इम्प्लीमेशन क्या है, मतलब इसके क्या निहितार्थ हैं, क्या इससे हमको स्पष्ट होता है, ठीक है। तो तरलता पास क्या होता है यानी लिक्विडिटी ट्रैप क्या है उसको हमको करना है और उसके निहितार्थ को विस्तार में करना है, ठीक है, क्योंकि इसमें खाली यही पूछा गया है, ठीक है। तो इसको हम उसका सुझाव देते हुए उनका हम बात करेंगे। तो लिक्विडिटी पास की बात करें अगर जो हम, तो इसमें क्या होता है कि जब लिक्विडिटी पास से आशय ऐसी स्थिति से है जब प्रचलित बाजार जो दरें होती हैं, ठीक है, बाजार दरें इतनी कम हो जाती हैं कि मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि का ब्याज दरों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लोग इस मुद्रा को निवेश और व्यय करने के स्थान पर शेष के रूप में रखते हैं और इस स्थिति में लोग इस धारणा के तहत बॉन्ड जो होते हैं बांड पत्रों पे निवेश करने से बचते हैं और ब्याज दरों में शीघ्र वृद्धि होती है, जिससे बांड पत्रों के मूल्य में कमी आती है। परिणाम स्वरूप उन्हें पूंजी हानि का सामना करना पड़ेगा। इसके परिणाम स्वरूप मतलब ब्याज दरें और कम हो जाती हैं। मतलब उनको जैसे ये रिसेशन की स्थिति होती है, या जैसे मतलब हमारी जो मंदी की अवस्था आती है, उसमें हमको जो निवेशक होता है उसको एहसास होता है कि अगर हम किसी बांध पत्र मतलब किसी चीज़ में निवेश करेंगे तो उसकी रेट गिर रही है तो और ज़्यादा गिरेगी, ठीक है। मतलब वो इमेजिन करता है, जैसे एक शेयर खरीदना है तो वो सोचता है अगर इस समय ख़रीदेंगे तो हमारा शेयर की वैल्यू और ज़्यादा घट जाएगी, तो वो क्या करता है, इन चीज़ों में निवेश करने से बचता है, नहीं करता है। उसके दिमाग में जो उसके माइंड में जो क्या होता है कि ये भ्रम हो जाता है कि अगर हम निवेश करेंगे तो हमारा और पैसा कम हो जाएगा, इसलिए ये मतलब एक लिक्विडिटी ट्रैप की स्थिति बनती है, ठीक है। इसके निहितार्थ क्या क्या हैं, तो इन निहितार्थों की अगर हम बात करें तो इसमें देखो क्या होता है कि जो इसके निहितार्थ हैं तो इसमें तो आपको देखने को मिलेगा कि जो ये लिक्विडिटी ट्रैप होता है कि एक पास का एक प्रमुख निहितार्थ यह है कि आर्थिक विकास के प्रेरक साधन के रूप में या विस्तारवादी मौद्रिक नीति के प्रभावहीन विस्तारवादी जो मतलब मौद्रिक नीति होती है इसके मतलब डेवलपमेंट में जो आर्थिक विकास में बाधा का बाधा के रूप में ये काम करता है, ठीक है। क्योंकि हमारे पास जो डेवलपमेंट के लिए पैसा नहीं उपलब्ध होता है, क्योंकि जब कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा तो हमारे पास पैसा नहीं होगा, पैसा नहीं होगा तो डेवलपमेंट नहीं होगा, डेवलपमेंट नहीं होगा तो बेरोज़गारी आएगी, बेरोज़गारी आएगी तो हम कोई चीज़ें तो उसमें हमारे पास जो जनता है उसके पास पैसा नहीं होगा, जो पैसा नहीं होगा तो वो जितना फाइनल प्रोडक्ट बनना है वो ख़रीदेगा नहीं, तो ये और रिसेशन की ओर हम चले जाते हैं, ठीक है। तो ये प्रभावहीन कर देता है, विस्तारवादी जो मौद्रिक नीति होता है इसको प्रभावहीन बनाता है और बांध पत्रों और बाजार परियोजनाओं की दीर्घकालीन वित्त पोषण हेतु जो निधि प्रदान करना कर जो निधि प्रदान करता है। जब लोग बांध पत्र में निवेश नहीं करते हैं तो और अवसंरचना जैसी देखो, ठीक है, अवसंरचना जैसी क्षेत्रों के लिए ये आवश्यक वित्त में बाधा आती है जो विकास को बाधित करता है। तो ये सारे वही जो हमने अभी बता दिया ना, ये देखो मंदी की स्थिति उत्पन्न होती है, ठीक है, बेरोजगारी आएगी और उद्यमी अपने व्यवसाय के विस्तार हेतु निवेश नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके पास पैसा ही नहीं होता, तो निवेश कहाँ से उन वो अपना कैसे विस्तार करेंगे, ठीक है। तो उनके लिए उपकरण नहीं उपलब्ध होते हैं और ब्याज दरों के लाभ उठा वे कम ब्याज दरों के लाभ भी नहीं उठा पाते हैं क्योंकि ब्याज दर तो कम है लेकिन उनके लिए निवेश ही नहीं आ रहा है तो अलग से तो वो कैसे काम करेंगे, हो ही नहीं पाएगा क्योंकि जब मार्केट में पैसे नहीं होगा, ठीक है।
और कंपनियाँ उतना पारिश्रमिक नहीं दिया जाता है जिन्हें जितना देना चाहिए। तो मज देखो इस समय जो जैसे ये कोविड नाइन्टीन वाली स्थिति है, ठीक है, इसका हम बेस्ट एग्जांपल दे सकते हैं इस जो इसमें लिक्विडिटी ट्रैप के बारे में जो बात की जा रही है। तो देखो अब किसी आ, कितने लोगों की जॉब चली गई है इसमें, और जो जॉब कर भी रहे हैं उनको जो है पहले जिनकी पचास हज़ार सैलरी थी उसको पच्चीस हज़ार रुपये दे रहे हैं ये लोग, ठीक है, क्योंकि वो भी क्या करें, उनके भी पास सिचुएशन का सामना करने के लिए पैसा ही नहीं है तो वो कहाँ से पूरा करेंगे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को हमको देख के चलना है। उपभोक्ता मूल्य निम्न बने रहते हैं तो वही है, उपभोक्ता मूल्य क्या खरीदने की क्षमता ही नहीं होती है कि कीमतों में जो वृद्धि से पूर्व लोगों के क्रय है तो कोई प्रोत्साहन प्राप्त नहीं होता है। देख लीजिए इस समय वी मार्ट हो गया या मतलब कोई भी मॉल हो गया, उसमें वर्कर तो इतने हैं लेकिन पहले भीड़ लगा लगी रहती थी, अब वहाँ कोई जाता ही नहीं है, क्योंकि जिसको बहुत ही आवश्यकता है किसी कपड़े की वही ख़रीदने जा रहा है वो वाला, ठीक है, जिसके पास नहीं है। और तो इस सिचुएशन में क्या होता है, जब तो जो प्रोडक्ट बनता है वो भी हमारा नहीं बिक पाता है, तो इन चीज़ों के लिए हम कैसे किसी को मतलब वो लोग कंपनी के जो लोग होते हैं उनको जो है सैलरी भी प्रॉपर नहीं दे पाते हैं वो लोग, ठीक है। तो इस समय घाटे की स्थितियाँ बनती है। बैंक ऋणों में वृद्धि नहीं करते हैं, करते सामान्यतः बैंकों की अपेक्षा की जाती अपेक्षा की जाती है क्योंकि वे केंद्रीय बैंक द्वारा अर्थव्यवस्था में डाले गए अतिरिक्त धन में लघु व्यावसायिक ऋणों और बंधक के आधार पर ऋण आदि के आदि में उपलब्ध कराएँ। परंतु यदि लोग आर्थिक अनिश्चितताओं के वातावरण में व्यय या निवेश करने में हिचक रहे हैं तो ऐसी स्थिति में वे वे उधार भी नहीं लेंगे और इसके परिणामस्वरूप बैंकों द्वारा ऋण प्रदान किया जाना सीमित हो जाएगा, ठीक है। तो इसे समाप्त करने के क्या उपाय हैं, इसे कैसे समाप्त किया जा सकता है? तो इसे देखो, समाप्त करने के लिए क्या होगा कि अर्थव्यवस्था में तरलता पास से बाहर निकलने के लिए विभिन्न उपाय विद्यमान हैं। इसमें कोई भी उपाय स्वयं कार्य नहीं कर सकता, परंतु इससे उपभोक्ता में पुनः यानी व्यय या निवेश आरंभ हेतु विश्वास उत्पन्न करने में सहायता प्राप्त हो सकती है, ठीक है। जैसे ब्याज दरों में वृद्धि होगी तो लोग धन संचय करने के स्थान पर उसका अधिक निवेश करेंगे और प्रेरित अधिक निवेश करने के लिए प्रेरित करेंगे। दीर्घकालीन जो दरें होंगी बैंकों को उधार देने के लिए प्रोत्साहित होंगी और जो ये उत्साहित होंगी और जो क्योंकि उन्हें उच्च प्रतिफल यानी उच्च रिटर्न के मतलब प्रभाव होंगे। हालांकि ये उपाय प्रत्येक स्थिति में प्रभावी नहीं होता है, लेकिन हो भी सकता है, ठीक है। सामान्य मूल्य स्तर में गिरावट, तो इस स्थिति में लोग धन के व्यय को रोकने में असमर्थ हो जाते हैं। कम कीमतों के प्रलोभन अत्यधिक जो आकर्षक हो जाता है, इन कीमतों का लाभ उठाने के लिए बचत का उपयोग किया जाता है, ठीक है। सरकारी व्यय में वृद्धि, तो सरकार द्वारा किए गए व्यय में वृद्धि का अर्थ है सरकार राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं के प्रति प्रतिबद्धता और आश्वासन आश्वस्त होता है। इससे भविष्य में रोजगार के अवसर प्रदान होंगे। वित्तीय नवाचार यानी इसमें पूर्ण रूप से नवीन बाजार का निर्माण किया जाता है। उदाहरण के लिए एक ऐसी ही कुछ 1999 में इंटरनेट बूम के समय घटित हुआ था, ठीक है। और नेक्स्ट है कि वैश्विक पुनर्संतुलन, जैसे मतलब सरकारें वैश्विक पुनर्संतुलन को समय सम, समन्वित कर सकती हैं, अर्थात ऐसे देश ऐसे देशों जिनके पास किसी वस्तु का अधिशेष होता है। उदाहरण के लिए अगर बात करें तो नकदी या श्रम, ठीक है, अगर इनका किसी देश के पास अधिशेष है तो वे उन देशों के साथ उस इसका व्यापार कर सकते हैं जिनके पास इनकी कमी होती है, ठीक है। तो ये भी एक मतलब उसका कारण है। तो देखो वित्तीय नवाचार करना चाहिए इस समय, ठीक है, और वैश्विक पुनर्संतुलन, सरकारी व्यय में वृद्धि यानी जो सरकारी योजनाओं के आधार पर की जाती है, ठीक है, और सामान्य स्तर में गिरावट होती है और ब्याज दरों में वृद्धि, और ये सब हमारे मतलब इससे निकलने के, ये हमारे निकलने के उपकरण हैं, ठीक है, ताकि हम इसे लिक्विडिटी ट्रैप से बाहर निकलें और मंदी या रिसेशन से भी बाहर निकल पाएँ और अपनी अच्छी सी ग्रोथ कर पाएँ, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा आरबीआई को अंतिम ऋणदाता क्यों कहा जाता है? वाणिज्य बैंकों और सरकारों के बैंकर के रूप में कार्य करते हुए आरबीआई द्वारा और क्या कार्य संपादित किए जाते हैं? तो इसमें देखो क्या है कि जो आरबीआई अंतिम ऋणदाता की अवधारणा क्या है, ये अंतिम ऋणदाता क्यों कहा जाता है, इसका क्या कारण है, इन सब इसको हमको डिस्कस करना है ब्रीफ में, और इनके कार्य कौन-कौन से होते हैं इनके हमको ब्रीफ में डिस्कस करते हुए क्वेश्चन को पूरा कर देना है। तो अंतिम ऋणदाता वह स्थिति होती है जैसे कि बात करें सामान्य एक देश का केंद्रीय बैंक जो वित्तीय कठिनाइयों का सामना कर रहे या अत्यधिक जोखिमपूर्ण या पतनोन्मुख माने जाने वाले बैंकों या अन्य पात्र संस्थानों को ऋण प्रदान करती है। तो मतलब जो डूब रहे होते हैं, जो वित्तीय संस्थान होते हैं, उनको ये लोग मतलब सहायता देते हैं। अगर कोई उनको आ, कहीं से इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहा है, कोई उनको ऋण भी नहीं दे रहा है अलग से, तो ये आरबीआई क्या करेगा, उसको मतलब ऋण देगा वो, ठीक है।
तो ये अंतिम ऋणदाता है कि कहीं से जब कुछ ना मिले तो वो आरबीआई उसको सपोर्ट करता है, ठीक है। और भारत में जब वाणिज्यिक बैंक तरलता संकट के समय अपनी निधियों का पुनः अनुपूरण करने हेतु तो सभी साधनों को पूर्णतया उपयोग कर लेते हैं तो वे अंतिम ऋणदाता के रूप में भारतीय रिजर्व बैंक से मांग करते हैं, ठीक है। और अंतिम ऋण के रूप में आरबीआई इन वाणिज्य बैंकों को उनकी पात्र प्रतिभूतियों और विनिमय पात्रों की गणना करके उनकी प्रतिभूतियों की गारंटी पर ऋण प्रदान करके ऋण शोधन क्षमता प्राप्त प्रदान करता है और वित्तीय आपूर्ति करता है, ठीक है। तो इस प्रकार जो ये हम लोगों ने पहले ही देखा था, ठीक है। इस प्रकार आरबीआई को अंतिम ऋणदाता की संज्ञा उसके द्वारा वाणिज्य बैंकों को प्रदान की जाने वाली वित्तीय सुरक्षा के लिए दी जाती है और आरबीआई यह सुविधा बैंक के जमाकर्ताओं के हितों की रक्षा करने और बैंक की संभावित विफलता रोकने के लिए प्रदान की जाती है, जो प्रति प्रतिफल में अन्य बैंकों और संस्थानों को भी प्रभावित कर सकती है तथा बैंकिंग प्रणाली का संभावित विघटन हो जाता है। यह वित्तीय स्थिरता और देश की अर्थव्यवस्था के प्रतिकूल प्रतिकूल रूप में प्रभावित कर सकती है, ठीक है। वाणिज्यिक बैंक आरबीआई के ऋण प्राप्त करने का प्रयास नहीं करती है, ठीक है। वाणिज्यिक बैंक जो सामान्यतः आरबीआई से ऋण प्राप्त करने का प्रयास नहीं करती, क्योंकि इस प्रकार की कार्रवाइयों से यह संकेत मिलता है कि वह बैंकिंग वित्तीय संकट का सामना कर रहा है। साथ ही अंतिम ऋणदाता के असीमित विस्तार से बैंक यह अपेक्षा करते हैं हुए जोखिमपूर्ण निर्णय लेंगे कि आरबीआई जोखिम लेने और विफल होने के कारण जो बैंक की सहायतार्थ आवश्यकता आवश्यक उपाय करेगा, ठीक है। अंतिम ऋणदाता की उपयुक्त भूमिका के अतिरिक्त आरबीआई निम्नलिखित कार्यों का संपादन करती है। बैंकर के रूप में बैंक, ठीक है, बैंकों के बैंकर के रूप में बैंकिंग विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के अंतर्गत आरबीआई देश के बैंकिंग प्रणाली के निरीक्षण और नियंत्रण हेतु व्यापक अधिकार प्राप्त हैं, ठीक है। यह अंतर बैंक लेन देन का सुचारू और त्वरित समाशोधन और निपटान संभव बनाता है, ठीक है। यह सभी बैंकों हेतु निधि अंतरण के सक्षम साधन उपलब्ध कराता है या बैंकों को सांविधिक आरक्षित आवश्यकताओं और लेन देन संतुलनों के आरक्षण हेतु आरबीआई में उनके खातों को बनाए रखने में सक्षम बनाता है, ठीक है। तो बैंकर के रूप में ये इस प्रकार काम करता है। इसी प्रकार अगर बात करें तो सरकार के बैंक के रूप में भी आरबीआई काम करता है। भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस का जो है, ठीक है, इसके अंतर्गत आरबीआई जो सरकार के बैंकर यानी एजेंट या सलाहकार के रूप में कार्य करता है या केंद्रीय या राज्य सरकारों की बैंकिंग व्यवस्था को सुव्यवस्थित संचालन हेतु उत्तरदायी है। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो इसमें देखो आरबीआई सरकार की ओर से सभी भुगतान प्राप्त करता है तथा सरकार की ओर से सभी प्रकार के भुगतान भी करता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त आरबीआई सरकार की निधियों को वित्त पोषित वित्त प्रेषित करता है और सरकार हेतु विदेशी मुद्राओं का क्रय विक्रय करता है और सभी बैंकिंग मामलों पर परामर्श भी प्रदान करता है। तो आरबीआई का ये सरकार को आ, मतलब काम करने के लिए ये सरकार के लिए करता है इतना काम, ठीक है। और ये आरबीआई केंद्र और राज्य दोनों सरकारों दोनों जो सरकारें होती हैं उनको नए ऋण जारी करने और सार्वजनिक ऋण का प्रबंधन करने में सहायता प्रदान करता है, ठीक है। और आरबीआई केंद्र सरकार की ओर से ट्रेजरी बिल का विक्रय करता है और अल्पकालिक जो वित्त प्रदान करता है, ठीक है। इस प्रकार आरबीआई वित्तीय प्रणाली के माध्यम से देश की अर्थव्यवस्था की स्थिरता बनाए रखने में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका का संपादन करता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये हमारे आरबीआई के कार्य हो गए। नेक्स्ट है हमारा भारत में राजकोषीय प्रबंधन की जो प्रमुख समस्याएँ हैं कौन-कौन से हैं, उनको कैसे दूर किया जा सकता है। तो देखो राजकोषीय जो हमारा है बजट मैनेजमेंट, ठीक है, राजकोषीय प्रबंधन, तो ये क्या है, इसका महत्व क्या है, राजकोषीय प्रबंधन से संबंधित विभिन्न समस्याओं पर चर्चा करना है और समस्याओं के निवारण कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो इन पे हमको ब्रीफ में डिस्कस करते हुए आंसर लिखना है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी इसी टेस्ट में टेस्ट में इंक्लूड किए गए हैं, मुझे तो लगता है इसमें से लगभग दो तीन क्वेश्चन तो इसी टेस्ट सीरीज से आने चाहिए, क्योंकि इतने इंपॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन ही इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। तो राजकोषीय बजट, जो राजकोषीय प्रबंधन वित्तीय संसाधनों के नियोजन, निर्देशन और नियंत्रण की वह मतलब जो ये राजकोषीय बजट सॉरी राजकोषीय प्रबंधन वित्तीय संसाधनों के नियोजन, निर्देशन और नियंत्रण की एक प्रक्रिया है। यह निवेश संबंधी प्रवृत्तियों यानी इन्वेस्टमेंट सेटलमेंट में सुधार लाने, निजी क्षेत्र हेतु ऋण प्रदान उपलब्ध ऋण उपलब्धता में वृद्धि करने, मुद्रा स्फीति नियंत्रित करने और राज्य कोषीय घाटे को न्यून करने हेतु महत्वपूर्ण है, क्योंकि राजकोषीय ये घाटा जो है उसको भी कम करता है, ठीक है, और मुद्रास्फीति को नियंत्रित करता है और निजी क्षेत्र हेतु ऋण उपलब्ध कराने में वृद्धि करता है और जो ये निवेश प्रवृत्तियां हैं उसमें भी सुधार लाता है। तो ये इसके मतलब महत्वपूर्ण कार्य होते हैं, ठीक है, इसीलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। भारत में राजकोषीय प्रबंधन से संबंधित समस्याएं क्या-क्या हैं? तो अपर्याप्त बजट प्रतिवेदन प्रतिवेदन मतलब भारत में प्राय राजस्व अनुमानों को अंतररंजित रूप में या व्यय को कम करने करके प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। तो ये है हमारा अतिरिक्त बजटीय संसाधन पर निर्भरता में वृद्धि। तो ये अतिरिक्त बजटीय संसाधन में यानी विगत वर्षों के दौरान सार्वजनिक कार्यक्रमों के वित्त पोषण हेतु ईबीआर यानी अतिरिक्त बजटीय संसाधन जैसे कि जैसे एलआईसी हो गया, एसबीआई जैसे सरकारी स्वामित्व वाले उद्यमों की निधियों पर सरकार की निर्भरता में वृद्धि हो रही है, ठीक है। हालांकि राजकोषीय घाटे से संबंधित रियल टाइम आंकड़ों में परिलक्षित नहीं होता है। सीमित कर उछाल की अगर हम बात करें तो कर उछाल की कोई स्थिर प्रवृत्ति नहीं है। इस प्रकार कर राजस्व का पुनः पूर्वानुमान कठिन हो जाता है, ठीक है। और राजकोषीय घाटे को वास्तविकता से कम करके प्रदर्शित करना, मतलब होता है ये कि रचनात्मक लेखांकन तकनीकों का उपयोग करके राजकोषीय घाटे को वास्तविकता से कम करके प्रदर्शित किया जाता है, जैसे कि समग्र सब्सिडी बिल और राज्य को देय या प्राप्त राशि के एक भाग का आगामी या वित्तीय वर्ष हेतु विस्तारण करना यानी रोलिंग ओवर और विनिवेश प्रक्रिया में निर्धारित हिस्सेदारी खरीदने के लिए एलआईसी जैसे सार्वजनिक क्षेत्र के जो उद्यम होते हैं, ठीक है, उनका उपयोग करना आदि इसमें शामिल होता है, ठीक है, जिससे को है इसको राजकोषीय घाटे को वास्तविकता से कम प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा, जैसे हमारा केंद्र और राज्य के लिए समान राजकोषीय समेकन नियमों की अनुपस्थिति, तो इसके कारण राज्यों द्वारा अपने वित्त का प्रबंधन करने में बाधा उत्पन्न होती है, ठीक है। और राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम यानी F R B M act जो 2003 का है, ठीक है, इसमें इसके लक्ष्यों के अनुमान अनुपालन ना करना, इनका जो लक्ष्य था उनका अनुपालन ना करना, इनके अधिनियम के पश्चात ही एफ आर बी एम लक्ष्यों की कई बार उपेक्षा की गई है। मतलब ये एक्ट इसीलिए बनाया गया था कि जो बजट का था एक लक्ष्य था कि उसका कितना कितना टारगेट होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, लेकिन उसका भी बार बार जो है आ, संशोधन उस एक्ट में भी किया जाता है। इसके अतिरिक्त कैग और द्वारा एफ आर बी एम के अनुपालन के संबंध में अब तक केवल कार्योत्तर आकलन ही किया जाता है कि उसका मतलब जब कोई कैग क्या करता है, जब कोई पैसा खर्च होता है तब उसका आकलन करता है, तो ये भी एक गलत है। और एफ आर बी एम भी यही करता है, जब वो हो जाता है तो उसको बढ़ा हुआ दिखा देते हैं, लेकिन उसके बारे में कोई आ, उनकी जिम्मे जिम्मेदारी या जवाबदेही नहीं होती है। वो नहीं कहते हैं कि इतना क्यों हो गया, इतना बढ़ा तो क्यों बढ़ा, ठीक है। और राजकोषीय लोक लुभावन उपायों को अपनाना, जैसे कि किसानों की ऋण माफ़ी हो गया, एम एस सी एम जो माइक्रो स्मॉल मीडियम जो इंटरप्राइजेज हैं, ठीक है, उनकी कर माफ़ी कर देना आदि, इसके परिणाम स्वरूप राजकोषीय भार में वृद्धि हुई है। इन समस्याओं में निम्नलिखित विभिन्न उपायों के माध्यम से निवारण किया जा सकता है। तो कौन-कौन से ये कारण हैं जिनसे इनका निवारण हो सकता है? तो राजकोषीय नीतियों की निगरानी करने, राजकोषीय लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता करने और केंद्र और राज राज्यों के राजकोषीय समेकन पर नियंत्रण रखने हेतु एन के एन के सिंह समिति द्वारा प्रस्तावित एक स्वतंत्र राजकोषीय परिषद की स्थापना करना, ठीक है। तो एक राजकोषीय परिषद की इन्होंने एन के सिंह समिति ने इनकी सिफारिश की है, ठीक है। और बजट में राजस्व और व्यय का सही आकलन करना ताकि आगे सुदृढ़ आर्थिक नीतियाँ तैयार की जा सके, ठीक है। और राज जो राजकोषीय प्रबंधन से संबंधित कानूनों के संदर्भ में केंद्र और राज्यों के मध्य सामंजस्य स्थापित करना, ठीक है। और वित्त और वित्त आयोग और जीएसटी परिषद के मध्य सहयोग बढ़ाना, लोक लुभावनवाद और पर अंकुश लगाना और सरकार द्वारा राजकोषीय लक्ष्यों का दृढ़ता से अनुपालन करना। इसके अतिरिक्त सार्वजनिक व्यय की उचित निगरानी और कुशल प्रबंधन जो है सुनिश्चित करना चाहिए। F R B M act का युक्तिकरण ताकि सकल घरेलू उत्पाद की तुलना में सार्वजनिक ऋण के अनुपालन सार्वजनिक ऋण के अनुपात में साधारणीय स्तर पर स्थिर बनाए रखा जा सके, ठीक है। और सुदृढ़ राजकोषीय प्राथमिकताओं हेतु संस्थागत तंत्र की स्थापना ताकि पारदर्शिता को बढ़ावा मिले और घरेलू एवं विदेशी निवेशकों में विश्वास हो। इस प्रकार अर्थव्यवस्था को स्थिर रखने और वर्ष 2024 तक 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने के भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने की प्राप्त करने के लिए समुचित राजकोषीय प्रबंधन अति आवश्यक है, ठीक है। तो इस प्रकार हमको ये उपाय करते हुए हमको कर लेना है, ठीक है। तो आई होप कि आज हम लोग ये पांच ही क्वेश्चन रखते हैं, ठीक है। पांच क्वेश्चन कल डिस्कस कर लेंगे क्योंकि ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे, इसीलिए मैंने इनको समझा समझा के थोड़ा सा इसको मैंने सोचा कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए इन चीज़ों को, ठीक है। तो डिस्क्राइब किया है तो टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा आई होप. तो हम लोग जो है ये पांच क्वेश्चन है इनको कल डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चन है, इसीलिए मैं इसको ज़्यादा क्वेश्चन में डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा पार्ट में, वरना ऐसा नहीं करता। आगे वाले टेस्ट जो होंगे वो इतने ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है और इतने ज़्यादा वो भी नहीं है, क्योंकि इकोनॉमी में क्या होता है एक्चुअली चीज़ें जो टर्म लिखा होता है ऐसे हमको समझ में नहीं आता जब तक हम एग्जांपल नहीं देते हैं। तो जब एग्जांपल दे देते हैं तो आप लोगों को भी वो कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाता है, ठीक है। तो आगे से हम ये कल कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और आप, आप लोग अपना सजेशन ज़रूर दीजिए, ठीक है।